Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे berger paints लिमिटेड की एनालिसिस करेंगे और इसमें देखेंगे ये शेयर बहुत ही जल्दी बहुत ही ज़्यादा नीचे की ओर गिरा है, तो ये और कितना नीचे गिर सकता है, ये किन लेवल्स के आसपास जाके सपोर्ट लेगा, ठीक है। तो अभी जिस हिसाब से हम लोग को इसको देख रहे हैं, एक बार हम लोग मंथली टाइम फ्रेम पे चलते हैं क्योंकि ये मंथ एंड होने वाला है चार सेशन के बाद, ठीक है, चार पाँच ट्रेडिंग सेशन के बाद। तो अभी यहाँ पे देखेंगे मंथली टाइम फ्रेम पे ये वाला कैंडल, ठीक है, 560 से लेके यहाँ पे 680 तक बहुत ही बढ़िया, यहाँ पे लगातार ये ग्रीन कैंडल बना के ऊपर की ओर गया है। लेकिन ये वाला जो कैंडल था इसमें बहुत ही ज़्यादा बुलिशनेस थी। लेकिन देखेंगे ये इन लेवल्स को जो इसका ऑल टाइम हाई के आसपास का जो रेजिस्टेंस जोन था मंथली टाइम फ्रेम पे, इनको टच करते ही यहाँ पे क्या हो गया, सेलिंग हो गया। ये सेलिंग जैसे ही हुआ, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे इसको क्या कर रहा है, ये प्राइस एक्शन पैटर्न बना के नीचे की ओर गिर रहा है। तो यहाँ पे नीचे रुकने की जो प्रॉबिलिटी है, जो अच्छे चांसेस हैं, वो यहाँ पे पहला ब्रेकआउट लेवल जो है वो 520 के आसपास है। और ये जो मोमेंटम हुआ है इसका अप्रॉक्स 60% यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये करेक्ट हो चुका होगा। तो ये जो फाइव ट्वेंटी के आसपास का जो लेवल है, इस लेवल के आसपास हम लोगों को क्या मिल सकता है, एक हॉल्ट मिल सकता है वीकली, ये जो मंथली टाइम फ्रेम बन रहा है इस कैंडल का। हो सकता है कल के दिन ये 520 टच कर दे या फिर आने वाले दिनों में टच करे, लेकिन ये हो सकता है इस मंथ में क्लोजिंग 520 के आसपास कहीं दे दे। या फिर क्या होगा, 520 के आसपास, ठीक है, ये जो 520 का लेवल है इसके आसपास ये टच करेगा, टच करने के बाद हो सकता है क्लोजिंग इस तरीके से ये कैंडल तब तक हो जाएगा, इस तरीके से ये कैंडल ये बनेगा इस मंथ में। ये हो गया फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, अब हम लोग को जो अच्छा सपोर्ट है, जिस लेवल पे बाइंग हैपनिंग होने के सबसे ज़्यादा चांसेस है, वो लेवल जो होगा वो होगा 480 के आसपास, ठीक है। अब ये 480 से लेके ये पूरा का पूरा ये एक जोन होगा, ठीक है, 20 रुपीज़ के आसपास का जोन होगा जहाँ पे ये ज़्यादा सपोर्ट लेने के इसके चांसेस हैं, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही अच्छा खासा सेल हो चुका होगा। वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो लगातार सेलिंग हो चुकी होगी और यहाँ पे फिर इन लेवल्स के आसपास ग्रीन कैंडल या फिर इस तरीके का कुछ पैटर्न, देखिए एक ग्रीन कैंडल बना और दोनों कैंडल का हाई पास में है तो एक अच्छा रेंज बन गया। और इसका जैसे, और ये एक सपोर्ट के आसपास बन रहा था, ऐसा नहीं है कि बीच में कहीं पे भी बन रहा था, एक अच्छा ब्रेकआउट लेवल था उसके आसपास बन रहा था। तो यहाँ पे, यहाँ पे बाई करना, यहाँ पे एंटर करना लॉजिकल लगता है, टेक्निकली सही लगता है और एसएल भी हमारे पास काफ़ी अच्छा था, ठीक है। तो इसके सामने अच्छा प्रॉफिट आपको मिला होगा अगर ऐसे आपने प्लानिंग की होगी। अब ये मैंने मंथली टाइम फ्रेम पे बनाया, आप इसको डेली और यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे देख सकते हैं। अब हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। वीकली टाइम फ्रेम पे आप जाएंगे तो आपको पता चलेगा बहुत ही जिस तरीके से यहाँ पे बाइंग हैपनिंग हुई थी उससे ज़्यादा, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, डीप सेलिंग हो गई। और डीप सेलिंग होने के बाद चूंकि बहुत ही जल्दी डीप सेलिंग हुई थी, यहाँ पे सॉल्ट शेयर क्या किया, हॉल्ट किया।
और ये हॉल्ट करने के बाद फिर से अपना लो यहाँ पे ब्रेक किया है, मतलब ये प्राइस एक्शन पैटर्न यहाँ पे फिर से बना रहा है। अब प्राइस एक्शन पैटर्न बना रहा है तो अगर देखेंगे ये जब यहाँ से ऊपर की ओर निकल रहा था तो सेकंड टाइम यहाँ पे प्राइस एक्शन बनाया था और अभी जिस लेवल के आसपास कर रहा था वो एक तरह का ब्रेकआउट लेवल था। तो ये जब ब्रेकआउट लेवल था तो ये एक क्या हो गया, सपोर्ट हो गया, इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया। अगर इन सब, इस सपोर्ट को अगर ये ब्रेक करता है, ठीक है, जैसा लग रहा है शेयर जिस तरीके से मोमेंटम किया है, हो सकता है 537 से थोड़ा सा नीचे, मैं अभी आपको बताता हूँ, इस कैंडल का अगर मैं यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस देखूंगा तो 528 के आसपास है, तो हो सकता है कल के दिन 528 के टच करे, ठीक है, टच करने के बाद क्लोजिंग कहीं ना कहीं ऊपर दे दे। अगर ऐसा सिचुएशन बनता है, ऐसा कैंडल यहाँ पे बनता है तो हो सकता है यहाँ पे फिर से हॉल्ट करेगा। और हॉल्ट करता है, ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे ब्रेकआउट लेवल है, हॉल्ट करने के बाद ये किस तरीके का प्राइस एक्शन बनाता है, हो सकता है इसी कैंडल के अंदर बहुत ही दिन टाइम पास करे। अगर ऐसा सिचुएशन बनता है तो जिस ओर ब्रेकआउट देगा तो अच्छा मोमेंटम करेगा, ब्रेकडाउन देगा तो भी अच्छा मोमेंटम करेगा। अब सेकंड थिंग होता है ब्रेकडाउन कर देगा तो क्या करेंगे। ब्रेकडाउन करने के बाद जैसा कि हमने जो बात किया अभी, ठीक है, नीचे के जो इंपॉर्टेंट बायर, बाइंग लेवल्स हैं वो ये वाले लेवल्स हैं 475 से 450 के बीच में, ठीक है। अब ये इन लेवल्स के आसपास आने की जो प्रोबेबिलिटी है थोड़ी कम है, ठीक है, लेकिन अगर इसके आसपास आता है और यहाँ पे कुछ भी ग्रीन कैंडल बनाता है तो हम लोग एंट्री लेंगे, स्टॉप लॉस इसी ग्रीन कैंडल के नीचे रखेंगे और फिर इसके ऊपर जाने का वेट करेंगे। जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए हैं, ठीक है, वो जाके इसका फंडामेंटल चेक कर सकता है, कहीं कुछ चेंज तो नहीं आया इतने बड़े सेलिंग के पीछे। अगर कुछ फंडामेंटल्स में चेंज नहीं है तो वेट कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा सेलिंग मैंने बहुत से शेयर्स में देखे हैं, जैसे वोल्टास हो गया, ठीक है, वोल्टास में आपने ऐसी सेलिंग देखी होगी, उसके बाद फिर से वो भी रिवर्सल अच्छा करने लगा। और भी दो अच्छे शेयर्स हैं जिसमें ज़्यादा अच्छी यहाँ पे सेलिंग हुई, लेकिन बाद में बहुत ही अच्छे तरीके से उसने रिवर्स भी किया है। अब क्या होगा, ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया फर्स्ट पॉइंट का, यहाँ पे हॉल्ट पॉइंट हो गया ये, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया। सेकंड हॉल्ट पॉइंट जो होगा वो 500 एक राउंड लेवल होगा। अब 500 राउंड लेवल जब तक ये यहाँ पे आएगा तब तक थोड़ा सा प्राइस एक्शन बन चुका होगा और यहाँ पे हमारे पास एक ट्रेंड लाइन होगी, ठीक है। तो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देगा तो हम क्या करेंगे, तो थोड़ा सा क्वांटिटी लेके जाएंगे, ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेके जाएंगे, इसलिए लेके जाएंगे क्या कि यहाँ से अगर मोमेंटम कर जाता है ऊपर की ओर तो एटलीस्ट हम लोग कुछ पैसे बना सके, और यहाँ से अगर ब्रेक कर देता है तो थोड़ा सा ही हमारा रिस्क जो है, रिस्क का रिस्क वाला थोड़ा सा ही रिस्क होगा और यहाँ पे कम पैसे हमारे जाएंगे, क्योंकि हमारा जो मेन लेवल बाइंग का है वो ये है, ठीक है। याद रखेंगे यहाँ पे जब प्राइस एक्शन पैटर्न बनेगा तो क्वांटिटी ऐड करेंगे, उसके बाद जब ब्रेकआउट देगा तब और क्वांटिटी ऐड करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे प्लानिंग कर सकते हैं। लेकिन कोई भी सिचुएशन में आपको यहाँ पे एक रिस्क अमाउंट रखना है। अगर मान लेते हैं यहाँ पे हमने एंट्री लिया तो हमारा जो एसएल है इसके नीचे होना चाहिए, और किसी कंडीशन में अगर ये मान लेते हैं ये ब्रेक कर देता है तो हम लोग एग्जिट कर जाएंगे शेयर को, फिर होल्ड नहीं करेंगे, क्योंकि फिर जो नीचे के लेवल्स हैं वो काफ़ी नीचे हैं इसलिए।
राइट। अब हम लोग वन डे टाइम फ्रेम पे चलते हैं और देखते हैं आज का सिनेरियो क्या था। तो आज यहाँ पे क्या हुआ, जैसा कि मैं बात बता रहा था आपको दूसरे शेयर्स में जब सेलिंग होती है तो यहाँ पे रुका, रुकने के बाद क्या है अपना यहाँ पे ये बेस बनाने की कोशिश कर रहा था। सिंपल था क्योंकि यहाँ पे ये कैंडल बहुत ही स्लोली छोटे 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 कैंडल ऐसे बना के गया था ऊपर, ठीक है, इस तरीके से गया था। तो एक यहाँ पे एक सपोर्ट का ये काम करने वाला था, यहाँ पे सपोर्ट का काम भी किया और ये फिर से प्राइस एक्शन बना के इसको ब्रेक कर दिया। पिछले तीन दिनों से लगातार यहाँ पे सेलिंग चल रही है। अब इस कैंडल का जो लो है, ठीक है, ये इस कैंडल का जो लो है वही लो था 527 के आसपास का लेवल, और यहाँ पे ये जो जोन है 520 से लेके, ठीक है, 520 से लेके अप्रॉक्स 510 के बीच का जोन होगा। यहाँ से ये क्या होगा, इसके इंपॉर्टेंट हॉल्ट पॉइंट का ये प्राइस, ये लेवल होगा, ठीक है। 520 जो लेवल है इसके इंपॉर्टेंट इस तरीके का हॉल्ट पॉइंट का ये लेवल है, ठीक है। और ये जो जिस जोन पे अभी ट्रेड कर रहा है कि वो किस टाइप का हॉल्ट टाइप का लेवल है, तो वो इस टाइप के हॉल्ट टाइप का लेवल है, ठीक है। तो ये जो 520 के आसपास आएगा, ठीक है, तो इसके आसपास क्या होगा, थोड़ा ज़्यादा ये रुकेगा और इस तरीके से बेस बनाने की कोशिश करेगा। और फिर से अगर फेल होता है तो ये प्राइस एक्शन इसी तरीके से हम सभी को पता है बनता है। तो फिर से जब ये फेल होगा तो ये जो इन जोन में आ जाएगा 500 से लेके 480 के जोन में, और यहाँ पे होगा, ठीक है, यहाँ पे बायर्स बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे इसको यहाँ पे बाई करने की, क्योंकि इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, सभी को दिख रहा है। और इस सपोर्ट में हम तब तक ये ट्रेंड लाइन अच्छी खासी बन गई होगी, तब हम लोग उस समय जाके फिर से एनालाइज करेंगे और यहाँ पे बाइंग का अगर कोई अपॉर्चुनिटी दिखेगा तब उसके बारे में सोचेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, पसंद आई होगी तो लाइक कर देंगे, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.